भारत बंद को लेकर पटना के डाक बंगला चौराही पर बंद समर्थ को ने जमकर तोड़ फोड की जिसके बाद पुलिस ने इन बंद समर्थ को को रोकने के लिए देखिए कैसे यहाँ पर बल प्रयोग किया इस दौरान पुलिस कर्मी ने स्टीम पर भी लाठी चार्ज कर दिया दरसल एस टीम शिकांत खांडेकर बंद समर्थ को को ही हटा रहे थी और तभी एक पुलिस कर्मी ने उन पर ही लाठी चार्ज कर दिया तो देखिए यह तस्वीर आपके सामने है जब एस टीम साहब यहाँ पर बंद समर्थ को को ही टा रहे थी और उसी दौरान जो पुलिस कर्मी थे उनकी लाठी जो है वो एस टीम साहब पर ही चल जाती है तो यह तस्वीर आपके सामने है और यह वो बंद समर्थ को की गाड़ी है जो आपको सड़कों पर नज़र आ रही हो की जैसे ही लाठी चार्ज शुरूआ बल्थ का प्रियों किया क्या वैसे ही यह बंद समर्थ तक यहां से तो भाग है लेकिन उनकी गाड़ी जहां की तह ही रह जाती है और उसके बाद पुलिस कर्वी जो है वो यहां पर पहुंचते हैं और इसी दोरान सभी ठीक बगल में आपको सफीत रंग की शर्ट में नज़र आ रहे होंगे लेकिन पुलिस वालों का जब डंडा चल रहा था तो उन्हें यह समझ नहीं आया कि बंद अपको दिख रहे होंगे उनके उपर लाटियां भाजनी शुरू कर दी गए तो सड़क पर अफरा तफ्री का बाहौल भी तोरान और बाद में हाला कि इस वाहन को सीज भी कर लिया क्या है जो आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे लेकिन बंद समर्थों को खटाने के दोरान ही स्टीम साहब वे उपर भी ये लाटि वरस जाती है हाला कि स्टीम साहब खुद ही आपर बंद समर्थों को समझाने का पयास कर रहे हैं